ये है MIUI 14 का एक SR edition वाला अपडेट जिसमें आपको ह्यूज कस्टमाइजेशन मिलता है और ये स्टेबल पे रन कर रहा है जो कि 14.0.3 है। और यहाँ पे भाई काफ़ी अमेजिंग से और काफ़ी एडवांस फीचर्स मिल जाते हैं जो कि आपको काफ़ी ज़्यादा पसंद आने वाले हैं। लेकिन इसके अलावा इसका परफॉर्मेंस कैसा निकल के आता है वो सारी चीज़ें आपको पता चलेगी, इसलिए लास्ट तक जरूर वॉच करना। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। और आपके पास Miatoll का कोई भी फ़ोन है उसके अंदर इसे आप डाल सकते हो। सबसे पहले आप यहाँ पे होम स्क्रीन पे देखो कि आपको अनलॉकिंग एनिमेशन काफ़ी अच्छे यहाँ पे मिल जाते हैं जो कि पसंद आया। मोनेट का इफेक्ट आपको MIUI के आइकन पे भी नज़र आता है। यहाँ पे आप देखोगे पेड वाले मैंने यहाँ पे सुपर आइकन यूज कर रखे हैं क्योंकि यहाँ पे इसे अनलॉक कर दिया गया है। काफ़ी टाइम पहले मैंने एक वीडियो दिया था अपने मेन चैनल पे जहाँ पे बताया था कि आप सुपर आइकन को कैसे फ्री में यूज कर सकते हो जो कि पेड वाले हैं। और ये चीज़ यहाँ पे बाय डिफॉल्ट आपको मिलता है, यानी किसी भी एप्लीकेशन के ऊपर जाना है, इस तरीके से लॉन्ग प्रेस करना है जिससे आपको यहाँ पे एडिट आइकन का ऑप्शन मिलेगा, इस पे जाना है। उसके बाद जो भी आपको यहाँ पे Paid आइकन नीचे दिखाई देते हैं जो कि आपको पसंद आता है, बस सिंपली क्या करना है उस पर आपको इस तरीके से टिक कर देना है, डाउनलोड हो जाएगा और आपका पेड वाला ऑप्शन हट जाएगा और उसके बाद आप उसे जो यूज कर सकते हो, जैसा कि मैं यहाँ पे आपको अप्लाई करके दिखा रहा हूँ। तो ये मुझे काफ़ी बड़ा एडवांटेज लगा कि जो आपको यहाँ पे देखने को मिलता है। अब देखो कि यहाँ पे इसका आइकन चेंज हो गया। अब चाहो तो इसका शेप वगैरह बदल सकते हो, जो कि मैंने यहाँ पे बदल रखा है, उसका थीम का भी और वेदर का भी। और यहाँ पे जो आपका फोल्डर है ना एडिट करने का, इसके अंदर भी मॉडिफिकेशन किए गए हैं, जहाँ पे आपको देख सकते हो डिफरेंट टाइप का लुक देखने को मिल रहा है। यहाँ पे थोड़ा अलग सा इफेक्ट्स देखने को मिल रहा है, जो कि आप इसे भी बदल सकते हो, जो कि अलग अलग लुक में आपको ये दिखाई देगा। ऊपर यहाँ पे डबल स्टेटस बार देखने को मिल जाता है, जहाँ पे सभी के आइकन अलग हैं। आईफोन टाइप का बैटरी लुक है, वाईफाई नेटवर्क वगैरह भी आपको चेंज दिखाई दे रहा होगा, जो कि कर सकते हो। अनदर यहाँ पे आपको MIUI का डायलर देखने को मिलता है, जो कि कॉल रिकॉर्डिंग करके देगा। प्लस में यहाँ पे लाइका का कैमरा दिया गया है, जो कि काम करता है, ऐसा नहीं कि फोटो क्लिक किया और क्रैश कर जाए, ऐसा कुछ भी देखने को नहीं मिला मुझे। और हाँ, थोड़ा सा लेट ओपन जरूर करता है। उसके बाद अगर आप यहाँ पे वीडियो के ऊपर आओगे तो 4K के ऑप्शन तो आपको मिलते ही हैं, लेकिन 24 FPS 4K में और 24 FPS 1080p में भी मिलेंगे और ये आपके वर्किंग रहेंगे। साथ ही साथ यहाँ पे आपको टेलीप्रॉम्प्टर का एक ऑप्शन मिल जाता है, जिसके यूज में आप अगर यहाँ पे कोई भी वीडियो रिकॉर्ड करना चाहते हो, कोई भी स्क्रिप्ट अगर रीड करना चाहते हो, उसके ऊपर वीडियो बनाना चाहते हो, तो ये चीज़ यहाँ पे हेल्प करता है। जैसे कि यहाँ पे अगर मैं प्ले पे टाइप करूँ तो जो भी टेक्स्ट लिखा हुआ है डेमो के रूप में ना, वो धीरे धीरे स्लाइड होता जाएगा और आप ऐसे रीड करके कैमरे के सामने खड़े होते हुए बना सकते हो वीडियो। काफ़ी अच्छा फीचर्स है उनके लिए जो कि एक क्रिएटर हैं और हमेशा नोटपैड का यूज करते हैं वीडियो बनाते टाइम, तो अलग से कोई भी नोटपैड का जरूरत नहीं पड़ेगा, इसी का आप यहाँ पे यूज कर सकते हो। इसके ट्रांसपेरेंस को आप कम या ज़्यादा कर सकते हो, टेक्स्ट को भी बढ़ा सकते हो और स्क्रॉलिंग स्पीड को भी आप यहाँ पे थोड़ा सा ज़्यादा कर सकते हो। तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट और एडवांस फीचर्स है जो कि लाइका के अंदर आपको बाय डिफ़ॉल्ट देखने को यहाँ पे मिल जाता है और यहाँ पे काफ़ी काम भी आने वाला है। बाकी यहाँ पे नया सा लुक आपको देखने को मिलेगा जो कि काफ़ी अच्छा है। लेकिन यहाँ पे बहुत सारे ऑप्शन है जैसे कि सुपर मून वगैरह का, जिनमें से कुछ ऑप्शन आपके लिए काम नहीं करेंगे, तो उसके लिए भाई ज़्यादा अफसोस मत करना। यहीं पे आपको होम स्क्रीन पे बहुत सारे एडवांस फीचर्स आपको दिखाई देते हैं जो कि आपको पसंद आ रहे होंगे। इसके बाद यहाँ पे आते हैं तो MIUI 14 का आपको लुक देखने को मिल जाता है और बहुत सारे फीचर्स वगैरह, जैसे कि एडिशनल के अंदर आपको देखने को मिल जाता है मेमोरी एक्सटेंशन वगैरह, फ्लोटिंग विंडो वगैरह और यहाँ पे हार्ट रेट जो कि ये फिलहाल काम नहीं कर रहा है। बाकी अदर ऑप्शन आपके जो वर्किंग रहते हैं। यहाँ पे अप टू मैं थ्री जी तक एक्स्ट्रा बढ़ा रखा हूँ जो कि काफ़ी सही है। बैटरी के अंदर आपको बैटरी हेल्थ मिलता है, प्लस क्लिकेबल फीचर्स भी मिलता है जो कि MIUI 14 का है और ये हमारे ग्लोबल यूजर्स को नहीं मिल रहा है, बट इस मोड रोम के अंदर इसे डाला गया है जो कि काफ़ी अच्छा लगा है। लेकिन यहाँ पे आप एक चीज़ नोटिस करोगे कि यहाँ पे जो बैटरी हेल्थ का इंडिकेशन है ना वो पुअर पे शो कर रहा है, तो एक छोटा सा बग है जिसे आप इग्नोर करना, क्योंकि इसे रहना चाहिए था एक्सेलेंट के ऊपर, बट जबकि ये पुअर पे है तो ये मत सोचो कि मेरे बैटरी खराब इसलिए शो कर रहा है, नहीं, ये एक इसका बग है जो कि गलत जगह इंडिकेट कर रहा है, तो इसे आप इग्नोर करना फिलहाल। उसके बाद यहाँ पे जो होम लॉन्चर है ना, इसमें बहुत सारी चीज़ें देखने को मिलती है डिफरेंट, जो कि बाकी में आपने नहीं देखा, जैसे कि शैडो का ऑप्शन मिल जाता है, सो मेमोरी इन सेटिंग वगैरह देखने को मिल जाएगा। उसके बाद यहाँ पे माइनस वन स्क्रीन वगैरह है, यहाँ पे डबल टैप, न्यू एनिमेशंस वगैरह आपको मिल जाते हैं। यहाँ पे सर्च बार प्रोवाइडर है, ट्रांसपेरेंट है, यहाँ पे सर्च बार का ब्लर है जो ए ट्वेल्व जैसा है, डॉक का ऑप्शन है, डॉक ब्लर का ऑप्शन है, डॉक के साइज को रिड्यूस करना, ओपेसिटी को बढ़ाना घटाना। उसके बाद यहाँ पे विजेट को इनेबल करना जो कि पहले से डिसेबल रहता है, ओल्ड विजेट आप चाहिए तो ये कर सकते हो। यहाँ पे एक्स एक्स एल वाला फीचर्स अगर आप इनेबल करना चाहते हो तो कर लो, अदरवाइज हटा दो। इसका बैकग्राउंड कलर जो कि मैंने दिखाया था ना फोल्डर के थोड़े डिफरेंस है, ये चीज़ें यहाँ पे आपको मिल जाता है। आउटलाइन का भी ऑप्शन यहाँ पे आपको मिल जाता है। ऐसे बहुत सारे फीचर्स इस लॉन्चर के अंदर डाले गए हैं जो कि इससे पहले आपने किसी भी लॉन्चर में नहीं देखा होगा। और बाकी ये तो कॉमन वाली चीज़ें हैं जो कि आपको मिलता है। और क्लियर कैसा होना चाहिए बटन, वो भी आप यहाँ पे इंडिविजुअल या ट्रांसपेरेंट या जैसा चाहिए वैसा आप यहाँ पे रख सकते हो। तो काफ़ी एडवांस मुझे ये लॉन्चर लगा है। लेकिन हाँ, फर्स्ट टाइम जब भी आप सेटिंग अप्लाई करोगे आपका कुछ देर के लिए फ़ोन रिस्पॉन्स नहीं देगा और एरर भी देगा कुछ इस तरीके से, तो थोड़ा बहुत आपको वेट करना है, उसके बाद आपका लॉन्चर है जो काम करने लग जाएगा और आप फिर से यूज कर पाओगे। तो यहाँ पे देखो होम स्क्रीन हमारा आ गया जो कि कुछ देर पहले नहीं आ रहा था, इसलिए मैंने कहा कि थोड़ा सा टाइम देना, उसका हो जाएगा। और आप देखो क्लियर का जो बटन है वो हल्का चेंज हो चुका है। यहाँ पे डॉक का जो लेआउट है अब हल्का सा बदल सा गया है जो कि मैंने चेंज किया था ओपेसिटी वगैरह। तो इस तरीके से आप कई सारे बदलाव कर सकते हो लॉन्चर का यूज करते हुए। बाकी वही कॉमन ऑप्शन आपको मिलेंगे, लेकिन यहाँ पे ऑलवेज ऑन दिया गया है और ये मेरे डिवाइस में काम कर रहे हैं जो कि मेरे पास Poco M2 Pro है, बट मे बी आपका अदर डिवाइस है Miatoll का, तो उसमें शायद ये काम ना करे। अगर काम करे या ना भी करे फिर भी मैं इसे रिकमेंडेड नहीं करूँगा क्योंकि आपका काफ़ी ज़्यादा बैटरी ड्रेन जरूर करेगा। लेकिन हाँ, दोस्तों को दिखा के सरप्राइज कर सकते हो, चौंका सकते हो, क्योंकि ये एडवांस फीचर्स है जो कि उनमें देखने को नहीं मिलेगा। अनदर आता है इसका ह्यूज कस्टमाइजेशन जो कि बहुत कुछ चीज़ें यहाँ पे आपको प्रोवाइड करता है और इसके लेआउट को भी आप चेंज कर सकते हो। डायलर के अंदर ब्राइटनेस वगैरह आप डाल सकते हो जो कि काफ़ी अच्छी बात है। मिसलेनियस में आपको मी अकाउंट हाइड करने का ऑप्शन मिलता है। थीम के अलग अलग सर्वर मिल जाते हैं जो कि वर्किंग है, मैंने चेक कर रखा है। यहाँ पे अनलॉकिंग पे वाइब्रेट का ऑप्शन मिल जाएगा, स्क्रीनशॉट का ऑप्शन मिल जाएगा, 90 एफपीएस आप यहाँ पे इनेबल कर सकते हो। उसके बाद चार्जिंग से रिलेटेड अलग अलग लुक एंड कलर चेंज करने के ऑप्शन मिलते हैं जो कि यहाँ पे हैं, जो कि आप इनका यूज कर सकते हो। अनदर यहाँ पे आपको मिलता है आइकन, जहाँ पे वो वाईफाई वोल्टी, वाईफाई सिग्नल, बैटरी और नेविगेशन बार के आइकन को चेंज कर सकते हो, जो कि आप कस्टम रोम में देखा करते थे ना, वही सारी चीज़ें आपको यहाँ पे जो मिल जाती है, जिनमें से मैंने कुछ यहाँ पे चेंज कर रखा है जो कि आपको यहाँ पे दिखाई दे रहा होगा। तो ये चीज़ आप बदल सकते हो। उसके बाद यहाँ पे आपको देखने को मिलता है लॉन्चर। लॉन्चर में आपको यहाँ पे GPU tuner, third party launcher, downgrade app वगैरह के ऑप्शन मिलेंगे। कलर चेंज का ऑप्शन आपको यहाँ पे मिल जाता है। और अनदर यहाँ पे आपको मिलता है पावर मेनू, जहाँ पे आप ओल्ड स्टाइल, नया लुक वगैरह और कई सारे स्टाइल्स यहाँ पे दिए गए हैं, वो चीज़ें आप यहाँ पे एक्टिवेट है जो कर सकते हो पावर मेनू के अंदर, जो कि आपको यहाँ पे दिखाई देगा। अनदर यहाँ पे आपको मिल जाता है जो कि हमारा है जो कि प्लस, जहाँ पे म्यूजिक के जो इफेक्ट्स नजर आते हैं ना, वो आपको देखने को मिल जाएंगे। अनदर यहाँ पे स्टेटस बार के ऑप्शन मिलते हैं, जहाँ पे आईओएस टाइप का वॉल्यूम कर सकते हो, यहाँ पे डबल स्टेटस बार आप डाल सकते हो, डिसेबल कर सकते हो टॉगल वगैरह को, रिड्यूस वगैरह कर सकते हो, साइज वगैरह को, लेफ्ट एंड राइट कर सकते हो, आइकन वगैरह को, जो कि यहाँ पे मिलेंगे। ये है हमारा न्यू कंट्रोल सेंटर का लुक, जहाँ पे बिग टाइल्स को आप इनेबल कर सकते हो। जैसे इसे ऑन करेंगे आपको नया लुक देखने को यहाँ पे मिलेगा, जो कि आप यहाँ पे देख पा रहे हो। और ये कंट्रोल सेंटर आपको अलग अलग लुक में देखने को मिलते हैं और जो लुक आपको अच्छा लगता है वो आप यहाँ पे रख सकते हो। तो ये सारे कलर वाले फीचर्स तो मैंने आपको पहले भी बता रखे हैं एसआर के कस्टमाइजेशन के अंदर, वही सारी चीज़ें मिलती है सेम टू सेम, जो कि ये नए कंट्रोल सेंटर पे काम करता है और ये वाला आपका ओल्ड कंट्रोल सेंटर पे काम करता है। अनदर आता है नोटिफिकेशन, जहाँ पे आप ये नोटिफिकेशन एरिया को अपने मर्जी के हिसाब से जैसा चाहो वैसा है जो चेंज कर सकते हो, कलर कर सकते हो टेक्स्ट वगैरह को। और अनदर आता है मेन, जहाँ पे अप्लाई करने का ऑप्शन मिलता है, यानी कोई भी सेटिंग अप्लाई नहीं हुआ यहाँ से आप अप्लाई कर लो। मोनेट का इफेक्ट आपको चाहिए या नहीं, वो चीज़ें आप यहाँ पे कर सकते हो। कंट्रोल सेंटर में नया नया लुक डाल सकते हो, जो कि यहाँ पे है। बस इन्हें यूज करते हुए एक बार अप्लाई बटन पे क्लिक कर देना है, आपका नया कंट्रोल सेंटर यहाँ पे एक्टिवेट हो जाएगा। देखोगे अब डिफरेंट आ चुका है, जिसके शेप वगैरह थोड़े अलग हैं, जो कि देखने में अच्छा लगता है। उसके बाद मोनेट इंजन चाहिए या नहीं, कंट्रोल सेंटर में, वॉल्यूम पैनल पे, पूरे सिस्टम के अंदर या फिर ऐप आइकन के अंदर, जो कि मैंने यहाँ पे कर रखा है, जिसकी वजह से आपका MIUI का जो आइकन है ना वो भी यहाँ पे चेंज हो जाता है, जो कि ये देख पा रहे हो। और ये फीचर्स एक्चुअली में हमारे MIUI 14 में ऑफिशियली होना चाहिए था, बट उन्होंने तो भाई टट्टी वाला सस्ते नशे वाला फीचर्स दे दिया है, जो कि बिल्कुल ही बेकार सा फील देता है। उसके बाद यहाँ पे आपको स्मार्ट हब वगैरह, डिसेबल ब्लर्स वगैरह के ऑप्शंस मिल जाते हैं। और ये आपको मिलता है नया लुक्स, जो कि आप यहाँ पे चेंज कर सकते हो सेटिंग के लेआउट को, जो कि यहाँ पे अप्लाई होने के बाद थोड़ा सा टाइम लगाता है ऑन होने में। तो इस तरीके से आपको ये चीज़ें देखने को मिलेगी। अगर मैं बैक की ओर आता हूँ तो यहाँ पे आप देखो कि MIUI जो लैब है ना, इसका लुक अब थोड़ा ऐसा हो गया है। इसे आप थोड़ा सिंपल भी कर सकते हो। तो तीन टाइप के सेटिंग के लुक देखने को मिलते हैं, जो कि मुझे एक्चुअली में पसंद आया है। वहीं पे अभी तक मैंने अबाउट ठीक से आपको दिखाया नहीं, तो यहाँ पे आपको देखने को मिलता है डिटेल एंड इन्फो में एंड्रॉयड 12, 12 मंथ का सिक्योरिटी पैच 14.0.3, बट एंड्रॉयड 12 होने के बावजूद भी यहाँ पे कई सारे फीचर्स आपको मिल जाते हैं जो कि एंड्रॉयड 13 वाले हैं, जैसे कि मेमोरी एक्सटेंशन एक्स्ट्रा आपको देखने को मिल जाता है, फ्री सुपर आइकन मिल जाता है, total RAM plus free RAM plus extra RAM सब यहाँ पे नजर आएगा, जो कि मुझे काफ़ी सही लगा। अब बात करते हैं परफॉर्मेंस टेस्ट रिजल्ट की कि वो क्या कुछ हमें जो प्रोवाइड करता है। तो आते हैं अपने गैलरी के ऊपर। तो ये है हमारा अनटू स्कोर जो कि काफ़ी अच्छा खासा है, जैसा कि सभी में रहता है। इसके बाद ये है हमारा गीकबेंच जो कि ये भी ओवरऑल काफ़ी परफेक्ट लगाया मुझे। 100 पे डालने के बाद 1,95,000 गया रिजल्ट और मिनिमम गया है 1,76,000 और नो सी पी यू थ्रोटलिंग है, तो रिजल्ट काफ़ी अच्छा खासा मुझे लगा। उसके बाद फिर से मैंने चेक किया तो 1,91,000 और 1,76,000 वही सेम है। अनदर यहाँ पे एल वन का सपोर्ट आपको मिल जाता है। बाकी स्टैंड बाय बैटरी ड्रॉप की बात करें तो ये है हमारा 38 और जब मैं मॉर्निंग में चेक करता हूँ तो 38 का 38 ही देखने को मिलता है, यानी 0% का बैटरी ड्रॉप है जो कि काफ़ी लाजवाब मुझे लगा है। अनदर कैमरा वगैरह मुझे बिल्कुल ही परफेक्ट लगा, कैमरे में मुझे कोई कमी नहीं लगी और कुछ एक्स्ट्रा एडवांटेज भी यहाँ पे मिलता है जो कि आपके काफ़ी काम आने वाला है। अनदर गेमिंग आपका है जो नॉर्मल सेटिंग पे प्ले होता है, लेकिन जैसे आप अनलॉक करते हो हायर एफपीएस, उसके बाद आपका यहाँ पे 90 एफपीएस इनेबल हो जाएगा आपके गेमिंग के अंदर और आप यहाँ पे फिर 90 एफपीएस वाला है जो गेम प्ले यहाँ पे कर पाओगे, जैसा कि आप यहाँ पे देख पा रहे हो। साथ साथ अगर डिवाइस की बात करें तो आपका जो डिवाइस है वो सर्टिफाइड रहेगा, तो आप बैंकिंग के ऐप भी यहाँ पे यूज कर पाओगे। तो जिस तरीके से यहाँ पर रिजल्ट और फीचर्स वगैरह निकल के आते हैं ना भाई, मेरे तरफ से तो ये हाईली रिकमेंडेड होने वाला है, क्योंकि काफ़ी कमाल की चीज़ें यहाँ पे नज़र आती है जो कि इस एस आर एडिशन में आपको देखने को मिलता है, जिसका शायद आप वेट काफ़ी टाइम से कर रहे होगे। और ये वीडियो अगर आपको अच्छा लगा है तो लाइक करना, चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब कर लेना। और मुझे खुद पता नहीं कि मेरे मेन चैनल पे जाएगा या सेकंड पे, तो रिक्वेस्ट है कि दोनों को सब्सक्राइब करना ताकि जब भी वीडियो कहीं पे भी दो आपको टाइम पे अपडेट मिल जाए। अदरवाइज आप वेट करते रहोगे भाई अपडेट आया नहीं, अपडेट आया नहीं, और पता चला कि दूसरे चैनल पे अपडेट चला गया और आपको दिखा ही नहीं, इसलिए कर लेना, ठीक है। Thanks for watching, bye.